देखिए, जनरली क्या है कि जो मई मंथ होता है वो साल का सबसे गर्म महीना होता है और इस समय बहुत सारी जगह जो टेम्परेचर्स हैं, अगर रेनफॉल एक्टिविटी ना हो नॉर्थ वेस्ट इंडिया में तो 45 डिग्री क्रॉस कर चुक कर ही जाते हैं। और अभी भी यही सिनेरियो बना हुआ है कुछ दिनों से और हमारा अनुमान ये है कि आने वाले एटलीस्ट वन वीक ऑलमोस्ट ऐसा ही सिनेरियो रहेगा, जिसके लिए हमने heat wave to severe heat wave, main हमारी डेफिनेशंस दो टाइप की होती है Heat wave का। एक तो हम डिपार्चर के बेस पे देखते हैं कि अगर आपका जो सामान्य temperature से जो temperature है 4.5 डिग्री से ज़्यादा हो तो हम Heat wave बोलते हैं, और अगर 6.5 डिग्री से ज़्यादा हो तो हम सीवियर Heat wave बोलते हैं। लेकिन इन जनरली जो मई मंथ होता है उसमें क्या होता है कि दूसरा जो हमारा क्राइटेरिया है कि अगर आपके temperature 45 डिग्री पहुंच जाते हैं तो भी हम Heat wave बोलते हैं, और अगर वो 47 पहुंचते हैं तो हम उसको सीवियर Heat wave बोलते हैं। अभी जो सिनेरियो बना हुआ वो ऐसे ही है कि बहुत सारी जगह जो टेम्परेचर्स हैं 45 डिग्री से ज़्यादा है, इवन दोनों क्राइटेरिया सेटिस्फाई हो रहे हैं, जिसके लिए हमारा यही अनुमान है कि पाँच दिन राजस्थान, स्पेसिफिकली वेस्ट राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, इसमें ऐसा ही सिनेरियो बना रहेगा, जिसके लिए हमने पाँच दिन वहाँ Red alert दिया है। और जब Red alert दिया है कि लोगों को बहुत सारी प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है, इसका मीनिंग है कि जब दिन के टाइम जनरली उनको बाहर नहीं निकलना चाहिए, जब निकलते हैं अगर मजबूरी है तो सिर ढक के निकलना चाहिए, और इसके अलावा फ्लूइड का इंटेक ज़्यादा रखना चाहिए, प्लस लाइट क्लोथ्स पहनने चाहिए। ये सारी एडवाइजरीज हम अपने एनडीएमए की जो गाइडलाइंस हैं उस अपने बुलेटिन्स में ऐड करते हैं। लोगों को हाई प्रिकॉशंस लेनी चाहिए। अगर आप बाकी राज्यों की बात करें, उत्तर प्रदेश में भी आने वाले तीन चार दिन Heat wave रहेगा और उसके बाद थोड़ा वहाँ वेट हो जाएगा। उसके बाद हमारा अनुमान यह है कि ईस्टर्ली हवाएं आएंगी जो बे ऑफ बंगाल से आएंगी, तो थोड़ा temperature डिप कर सकता है। और अगर आप नॉर्थ मध्य प्रदेश की बात करें, वहाँ भी आने वाले पाँच दिनों में Heat wave सिनेरियो बना रहेगा और उसके लिए भी हमने ऑरेंज अलर्ट दे रखा है। मैं ही बोल दूँ? हाँ, आ, बाकी चीज़ मैं अभी आपको वेदर के रिलेटेड जनरली जो भी वेदर एक्टिविटी हो रही है वो साउथ पेनिनसुलर इंडिया में हो रही है, वो मैं आपको सैटेलाइट पिक्चर्स के माध्यम से दिखाना चाहूँगा। अगर आप देखें जहाँ काफ़ी बड़ा क्लाउड पैच बना हुआ है, इसमें क्या है कि जहाँ एक सर्कुलेशन पैटर्न बना हुआ है तमिलनाडु के ऊपर, और ये आने वाले चार पाँच दिनों में परसिस्ट करेगा, जिसके प्रभाव से क्या रहेगा कि आने वाले चार दिन जनरली तमिलनाडु और केरला के लिए हमने एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल का वार्निंग दे रखा है। एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल मीन बीस सेंटीमीटर से ज़्यादा, वहाँ कहीं ना कहीं कुछ हिस्सों में एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल एक्टिविटी हो सकता है। डे फाइव में उसके बाद हो सकता है थोड़ी इसमें कमी आ जाए। इसके अलावा अगर आप देखिए पूरा क्लाउड पैच भरा हुआ है। इस समय जो आज हमारा जो साउथ वेस्ट मानसून है वो भी आ, कुछ हिस्सों में एडवांस किया है। केरला के लिए तो खैर अभी हमने थर्टी फर्स्ट मई का डेट दिया है। और अगर आप साउथ आ, क्या बोलते हैं बे ऑफ बंगाल की बात करें, जहाँ श्रीलंका के साउथ में जहाँ मानसून एडवांस कर चुका है, इसके साथ ही थोड़ा निकोबार हिस्सों में भी आज मानसून ने एडवांस किया है।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।